मिर्ची बॉलिवुड पैसा नुकसान की भरपाई के लिए मांगने लगते हैं और सल्मान ने स्टाफ कर दिया है कि पैसा वापस मांगने वालों के साथ वो काम नहीं करेंगे दरसल पिछले साल सल्मान खान के च्यूब लाइट रिलीज हुई थी फिल्म बॉक्स ऑफिस पर उमीद के मुताबिक कमाई नहीं कर पाई तब डिस्टिब्यूटर्स ने उनसे पैसे मांगे तब सल्मान ने भी फिल्म से हुए नुकसान का 50 प्रतिशन अमाउंट लोटा दिया था लेकिन अब सल्मान किसी भी पच्चडे में नहीं पढ़ने वाले हैं इसके अलावा सल्मान ने डिस्टिब्यूटर्स पर भडास निकालते हुए ये भी कहा कि 15 फिल्म में हिट हुई और एक फ्लॉप हो गई तो लोग पैसा वापस मागने आ जाते हैं साथ ही सल्मान ने ये भी कहा कि रेस प्री हिट होगी और इसके हिट होने पर उन्हें पूरा भरोसा है वेलाव सल्मान के इस एंग्री मैन वाले अफ्तार पर कुछ कहना चाहते हैं तो हमारे साथ अपने व्यूज शेयर करें हमें कमेंट बॉक्स में बताएं